ममता बेनर जी ने उपरास्टपती चुनाओं में मद्दान से दूर रहकर भाजपा का एक तरह से साथ दिया लेकिन उसके दो सांसदों ने काईदे से चुनाओं में भाग लिया और जगदीब धन्खड के पक्ष में वोट डाला दो सांसदों की बगावत से ममता बेनर जी को गहरा जटका लगा है जो इन दिनों पार्ट चठर जी के गोल माल से निपटने में जुटी हैं हलाकि टीमसी ने अपने सांसदों को मदान में भाग नहीं लेने का आदेश दिया था लेकिन शिशिर अधिकारी और दिव्यंदू अधिकारी ने पार्टी के आदेशों को न मानते हुए मदान किया इसके पहले सुधी बंदोपाध्याय ने शुबेंदू अधिकारी के सांसत पिदा को पत्र लिखा और कहा कि लोगसभा और राजेसभा दोनों ही सदनों के संसेदी दल के सदस्यों ने उप राश्पती चुनाओ के लिए होने वाले मद्दान से दूर रहने का निर्ने लिया है उन्होंने अपने पत्र में ये भी कहा कि इस निर्णय के मुताबिक हम मद्दान से दूर रहेंगे सुधी बंदोपाध्याई की ओशे शिशे राधिकारी को ये पत्र चार अगस्त के दिन भेजा गया था जो अब सामने आया है लोगसभा में टीमसी संसदी दल के नेता सुधी बंदोपाध्याई ने शिशे राधिकारी को भेजे गए पत्र की प्रतिलिपी स्पीकर को भी भेजी है शिशे राधिकारी साल 2019 के लोगसभा चुनाओ में टीमसी के टिकट पर सांसद निर्वाचित हुए थे पस्चम मंगाल में विधान सभा चुनाओ से ठीक पहले सांसद शिशे राधिकारी के पुत्र शुबेंदू अधिकारी ने मुख्यमंत्री मम्ताब एनरजी के निर्त्रतो वाली सरकार के क्याबिनेट मंत्री पद से इस्तिफा दे दिया था और भाच्पा की सदस्यता ग्रण कर ली थी शुबेंदू अधिकारी के टीमसी छोड़ने के बाद शिशे राधिकारी भी दोहजार एकीस के विधान सभा चुनाओ से पहले भाच्पा में शामिल हो गए शिशे राधिकारी बीजेपी में शामिल तो हो गए लेकिन लोगसभा की सदस्यता से इस्तिफा नहीं दिया था TMC संसदी दल के नेता ने अब उप रास्पती चुनाओ की वोटिंग से दूर रहने के लिए शिशे राधिकारी को पत्र भेजा है लेकिन शिशे राधिकारी के साथ उनके दूसरे सांसत पत्र ने भी ममताब एनरजी के आदेश को ठुकरा दिया मतलब साफ है कि दिव्यंदू ने भी अब TMC से दूरी बना ली है Bureau Report, News of India